इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Baidyanath Jhansi Guduchi यानी कि Giloy Ghanbati में Giloy है जो अमरता का तना है। इसे आयुर्वेद में प्रतिरक्षा बूस्टर के रूप में अनुशंसित किया जाता है। ये पुराने और आवर्ती संक्रमण और बुखार का इलाज करने में मदद करता है। यह न्यूट्रोफिल द्वारा बैक्टीरिया क्लियरेंस और फागोसाइटिक गतिविधि को बढ़ाकर संक्रमण के खिलाफ प्रतिरक्षा प्रणाली और शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ठंड को नियंत्रित करता है और हल्के से उच्च तापमान को कम करता है। दो, पाचन में सुधार करने में अत्यधिक प्रभावी और कब्ज को ठीक करने के लिए हल्के रेचक के रूप में भी कार्य करता है। तीन, इसका उपयोग उच्च रक्त शर्करा के स्तर को कम करने और मधुमेह से संबंधित बीमारियों के इलाज के लिए किया जा सकता है। चार, इसमें हल्के शामक गुण होते हैं और यह चिंता, अवसाद और अनिद्रा का प्रभावी ढंग से इलाज करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।